भावना कैसी? शुद्ध भावना इसलिए मैंने जो शिव योग में पहले दिन कहा तुम चाहते क्या हो? उसी को याद रखना जो तुम नहीं चाहते उसको याद नहीं रखना वो इसलिए तुमको तयारी करवा रहा था कि जब तुम शंभवी में पहुचो तो जो तुम चाहते हो जैसे ही उसको सोचोगे शंभवी वहाँ पहुच जाएगे और अगर तुम जो नहीं चाहते उसको सोचोगे यानि कि मेरी प्राबलम क्या है तो भी शंभवी वहाँ जाएगे तो फली भूत होने के बदले वो उसको निउट्रिलाइज करेगी नेगेटिव एनर्जी को तो व्यार्थ हो गया मेहनत व्यार्थ हो पर निउट्रिलाइज तो हो गया नेगेटिव एनर्जी निउट्रिलाइज हो गया तो जो तुम चाहते हो शंभवी के साद को मैं तुम से प्रार्थना करता हूँ, अब वही सोचना, वही फील करना, क्योंकि अब इस दिक्षा के बाद शंभवी तुमारे भीतर से प्रवाहित होने शुरू हो जाएगी, और मैं तुमको पूरी तरह से प्रेक्टिकल करके देखाऊंगा, किसी भी नेगेटिव अबजेक्ट को मैं तुमारे आँखों के आगे लियाओंगा, तुम उसको नाप लेना, उसकी नेगेटिव एनर्जी को और शंभर के लिए उसको देख लेना, सिरफ शंभर के लिए मैं तुमें दिखाऊंगा वो चीज, और फिर एनर्जी नपवा दूँगा, वो पॉजेटिव हो चुकी तुम भागचे हाँ, वो भागचे क्यों खुल गया? क्यों खुल गया? क्योंकि वहां जो भी नेगेटिव एनर्जी इकठी हो रुखी है, शिवीयोग के साध्भक को तो पता भी नहीं, वो तो अपनी मौज में मस्-त है, वो तो योग की स्थिती में है, लेकिन जहां जहा तैनाँ पर तो ऐसा हुआ एंग कि जहां कुछ जीवातमाइँ लोक मेन अतकी हुई थी और वह मुक्ति पाना चाहती हैoshiva-yog沙धक ग्री शंभवी शक्ति उसMe musician ho जाती हैं फोहां देखता है तो वह जीवातमा की मुक्ति हो ब MOR एन्जाने में तो तुम पतानी कितनों को मुक्त कर दोगे, अंजाने में तो सैकड़ों लोग रोज ही मुक्त हो जाएगे, तो जहा हं जहां तुम गए वहाँ वहाँ पतानी कितने सेंक्डों हजारों सालों से जो अठका है वो तो पार हो ही जाएगा और जब वो पार होगा तुमको बड़ा आशिरवात दे करके जाएगा तो बड़ा जब वो आशिरवात देगा वो सुख पाएगा तो तुमारी आत्म सुख जो है वो और भी प्रबल होगा